नमस्कार मैं हूँँ आपके संगनित्यम मंत्र यन तंत्रवास्तु के विशे स्काशक्रम के साथ नया साल आपको बहुत-बहुत मुवारक हो नय साल की जन्वरी माह में जो सबसे महत्पुन पर है वो है मकर संक्रामती मकर संक्रामती के दीन आप किस तरह से भगवान सुर्ज की उपासना करेंगे सुर्ज और सनी से सम्मंधित अगर कोई आपके जीवन में समस्याएं हैं तो उसे भी आप दूर कर सकते हैं साथ में हम ये जानेंगे कि आखिर इस रासी परिवर्तन को सुर्ज के इस रासी परिवर्तन को क्यों कहते हैं मकर संक्रामती मकर संक्रामती के दिन दान करना क्यों महत्पुन है साथ में इस साल आप मकर संक्रामती कम मनाएंगे 14 जनबरी या 15 जनबरी को साथ में हम आपको ये भी बताएंगे जोतिस के अनुसार मकर संक्रांती का क्या है महत्व साथ में रासि के अनुसार आपको मकर संक्रांती के दीन क्या खास करना है लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं पैसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दवाएं ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुनत मिल जाए सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर क्या होता है मकर संक्रांती सुर्ज का किसी रासी में जाना संक्रांती कहलाता है मकर संक्रांती में मकर सब्द मकर रासी का प्रतिक है जबकि संक्रांती का अर्थ होता है संक्रमन करना सुर्ज जब मकर रासी में प्रवेश करता है तो इसे मकर संक्रांती कहते हैं मकर संक्रांति से अगनी तत की सुरुवात हो जाती है, बाताबरन में सीत, रूतू, धीरे-धीरे कम होने लगती है मकर संक्रांति पूजन से जीवन में खुसहाली, समिर्दी और सांती आती है इस दिन ऐसा माना जाता है गंगा असनान कर ब्रत, कथा, दान और भगवान सुर्ज की उपासना करने का बिशेश महत होता है मकर संक्रांती के दिन दान का आखिर क्या महत होता है आपने सुना होगा कि मकर संक्रांती के दिन दान का काफी अधिक महत होता है अगर आप इस दिन दान करते हैं तो इस दान का आपको 100 गुना अधिक फल मिलता है मकर संक्रांती के दीन से सुर्ज दक्षनयान से उतरायन हो जाता है सास्त्रों के नुसार दक्षनयान को नाकरात्मक्ता तथा उतरायन को साकरात्मक्ता का परतिक माना जाता है इसलिए इस दिन मकर संक्रांती के दिन जप, तप, दान, असनान, स्राज, तरपन, आदि, धार्मिक कर्मों का विशेस महत माना जाता है इस दिन ऐसा मानते हैं कि सुद्ध घी एवं कंबल का दान करने से मोक्स की प्राप्ति होती है तो मकर संक्रांती के दिन अगर आप कुछ करे ना करें भगवान सुर्ज को जल अवस दे और साथ में एक कंबल का दान किसी गरीब को आप अवस करें ये आप के लिए काफी महत्पूर्ण होगा इस साल 2020 में मकर संक्रांती आपको कम मनाना चाहिए देखिए साल 2020 में सुर्ज 14 जन्वरी की साम को मकर रासी में परवेश कर रहा है तो आपको मकर संक्रांती इस वार 15 जन्वरी को ही मनाना है अब है कि जोतिस के नुछार मकर संक्रांती का क्या मत होता है चुकि सुर्ज मकर संक्रांती के दीन मकर रासी में परवेश करता है और मकर रासी सनी की रासी है इसलिए ऐसा माना जाता है कि मकर संक्रांती के दीन सुर्ज अपने पुत्र सनी से मिलने आते हैं और इसी कारण इस दीन को बड़ा महत्व दिया जाता है आप जानते होंगे कि भगवान सुर्ज और सनी के बीच में सत्रुता है, उसके बीच में नहीं बनती है, लेकिन इस दिन भगवान सुर्ज अपने पुत सनी से मिलने आते हैं, इसलिए इस दिन का खास महत्व है, और इसलिए इस दिन आप भगवान सुर्ज के साथ भगवान स को भी प्रसंद कर सकते हैं जो हम आपको आगे बताएंगे अभी है कि मकर संक्रांती की दिन आपको क्या करना चाहिए क्या खास उपाय करना चाहिए क्या आपको सबसे सिंपल चीज करना चाहिए ताकि मकर संक्रांती का पूरा पूरा फैदा आपको मिले मकर संक्रांती के दिन सुर्जोद्यक के बाद पहले घंटे में एक घंटे के अंदर अंदर आपको असनान कर लेना चाहिए और सुर्ज को साधा जल से ओम घिरनी सुर्जाय नमहा इस मंतर का जाप करते हुए सुर्ज को अरह देना चाहिए किसी निर्धन को अनाज, नए कंबल और घी का दान आप अवस करें, ये आपके लिए बहुत ही महत्पुन होगा मकर संक्रांती के दिन दान का बहुत परामध होता है और इस दिन दान करने से आपकी कई तरह की समस्याएं खत्म हो जाती है नए अंसे खिचरी बनाएं और भगवान को अर्पित करने के बाद प्रसाद की रूप में आप इसे गरन्भी कर सकते हैं अब यह है कि मकर संक्रांती के दिन अगर आपको सुर्ज से समझीद कोई समस्याएं हैं आपको अपने पिताजी से नहीं बनता है आपको अंख की समस्याएं सरकारी चीजे सरकारी काम में आपको अर्चन आ रही है तो इस तरह के अगर समस्याएं हैं यानि सुर्ज से समझीद कोई भी समस्याएं हैं तो आप भगवान सुर्ज को इस दिन प्रसंद कर सकते हैं और एक सा आठवार अवज जाप करें, मंत्र है ओम, हराम, ह्रीम, हरौम, सह सुर्जायनमा, इसके सासत आप चाहें तो सूर्ज गायतरी मंतr का भी जाप कर सकते हैं, मंत्र है ओम भासक्राय बिद्महें महा तेजाय धीमहीं तन्नो सुर्ज प्रचोधियात इसके बार लाल बस्त्र तामबे के बरतन और गेहु का अबधान करें निश्चित रूप से आपके जिंद्गी में सुर्ज से सम्मधित कोई भी समस्याय होगी तो ये समस्याय दूर हो जाएगी और आपके जो भी काम रुके हुए हैं वो भी काम बने लगेंगे मैंने आपको पहले बताया कि इस दिन मकर संक्रांति के दिन चुकी सुर्ज भगवान सनी से मिलने आते हैं इसलिए आप मकरजंकरांती के दिन भगवान सनी को भी परसंद कर सकते हैं जल में तील और अक्षत मिलाकर सुर्ज को आप अरख दें इसके बाद सनी के मंत्र का कम से कम आप एक सा आठ बार जब कर लें मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्राम सहसन स्रायन महा काला कंबल लोहे के बरतन ताबा कड़ाई और घी का दान आप अवस करें निश्चित रूप से भगवान सनी आपके उपर प्रसंद होगे और भगवान सनी अगर आपके उपर प्रसंद होगे तो आपके जिन्दगी में जित सबसे पहले मेश रासी, आप जल में पीले पुस्प, हल्दी, तील मिला करके भगवान सुर्ज को आप अर्ख दीजे, तील और गुर का दान दीजे, आपको उच्पत की प्राप्ती हो सकती है, बिर्शफ रासी, जल में सफे चंदन, दूद, स्वेत, पुस्प, तील डाल कर भगवान सुर्ज को आप अर्ख दे, महत्पुन योजनाय प्रारम्भ होने के योग बनेंगे, आपको ये काम अवस्प कर लेना है, मिथून रासी, जल में तील, दूरवा, तथा पुस्प मिला कर भगवान सुर्ज को अर्ख दे, गाय को हराचारा दे, मूम की दाल की सकते हैं, कला संघर्स, ब्यवधानों से आपको मुक्ती मिलेगा, सिंघरासी के लोगों को मकर संघराम्ती के दिन क्या करना चाहिए, जल में कुमकुम तथा लाल पुस्प, तील डाल करके भगवान सुर्ज को अर्ख दे, तील, गूर, गेहू, सोना का भी आप दान दे सकत हैं, किसी बड़ी उपलब्धी की प्राप्ती हो सकती है, आपको, कन्यारासी, जल में तील, धुर्वा, पुस्प डाल करके भगवान सुर्ज को अर्ख दे, मूंग की दाल की खिचरी दान दे, गय को चाला दे, सुब समचार मिलेगी, तुलारासी, आपको मकर संक्राम्ती क दिन सफे चंदन, दूद, चाबल, तील मिला करके भगवान सुर्ज को अर्ख देना चाहिए, चाबल की आप दान करें, बैवसाय में बाहरी संबंधों से लाप और सत्रू से आपको निजात मिलेगा, ब्रिस्चिक रासी, जल में कुम-कुम, रक्त-पुस्प तथा तील मि केसर, पीले पुस्प मिला करके आप सुर्ज को अर्ख दे, चारों और से बिजय होगी, मकर रासी, जल में काले निले पुस्प, तील मिला करके आप सुर्ज को अर्ख दे, गरीब अपंगों को भोजन का दान दे, अधिकार प्राप्त होगी, आपके सारे काम भी बनेंगे, कुम रासी जल में नीले काले पुस्प काले औरत तील मिला करके आप सुर्ज को अरख दें तील का आप दान दे, साथ में तील के साथ साथ आप सरसो तिल का भी दान दे सकते हैं, आपके जो बिरोधी होंगे वो भी प्रास्त हो जाएंगे मीन रासी, हल्दी, केसर, पीला, पुस्प, तील मिला करके आप सुर्ज को अरग दे, सरसो, केसर का दान दे, शम्मान और यस बढ़ेगा तो आपको रासी का रुसार भी आप खास दान दे सकते हैं मकर संक्रामती के दीन और सुर्ज और सनी को प्रसंद करने का जो महा उपा है मैंने आपको बताया अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो कि पैसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तो आपने दोस्तों के साथ भी शेर करें